एक मकड़ी की जाल की तरह है नेट एक नेट की तरह है आजकल तो जैसे देखा जाते सब कोई ब्यक्ति एक नेट में फंसा हुआ है जाल में वह इंटरनेट इंटरनेट सब कोई Facebook, Instagram, YouTube बहुत सरे जगा में कहीं न कहीं तो Snapchat, WhatsApp सब जगा फंसा हुआ है और आज के समाझ में देखा जाए तो इंटरनेट पे जो वेब सेट जितना भी है 98% वह सारे पॉनोग्राफी से भरा हुआ है आजकल के आप मूवीज देखेंगे जितने भी वेब सीरीज जो भी है जितने भी OTT प्लैट्प्रों में जो भी आता है सॉंग्स म्यूजिक वीडियो जो भी है उसमें सॉप्ट प्रॉन दिखाया जा रहा है आपको और हाला तर की इंस्टरग्राम सोशल मेडिया फेस्बूक यूटूब इस सब सारे में भी आ गए दिखने लगेगा आपको और आप एगर किसी वीडियो गलती से भी प्ले कर द नहीं परकेबिदो गान निकल नम्रें पा सकता है तो इसमें को आएंट फिर जो हैं इसागा जाफ सब वाण है जो पॉन देख रहा हो होता है उसको यव क्लाव मलता है उसको पीसफूल होता है बहुत जब्लू अच्छा फील करते लेकिन उसको बहुत सफार करना पड ON फेमाजे ब्राउजर, क्रोम, हाइश्पीड देता है, और जितने भी प्रॉंज कोंपानी है, जितने भी प्रॉंज वीडियो बनाते है, वह लोग बहुत सारे कडोरों कमार है, कडोर, कडोर कमार है, और इंडिया जो है उसमें पॉनोग्राफी देखने में तीसरे नमबर पर आ रहा है मुबारक हो कितने तरफ की कर लिए है क्योंकि पॉनोग्राफी वीडियो बनाने में कर्स को पता है कि ऐसा एक एडिक्स से ने इसको छोड़ना बहुत ज़्यादा मुस्किल है और हैसा नहीं कि टीनेजर्स बच्चे चिल्डरन बुढ़े ओल्ड मैन सब कोई योंग जिनरेशन यूथ हर कोई देखते जब बच्चपन से मूबाइल पकड़ा दिया जाएंगे टैब यह सब पकड़ा दिया जाएंगे उनके हाथ में तो क्या संसकर क्या आएंगे उनके अंदर में हैबिट्स क्या आएंगे उनके अंदर जो देख रहे हैं जो सीख रहे हैं वही तो अपना हैंगे न अपने जिन्देगी में हैबिट्स आदते एक बच्चा जब भारत में इंडिया में पैदा होता है तो बाइनेचरल कौन सा लेंगवेज में बात करेगा हिंदी में एक बच्चा जब अमरीका में पैदा होता है तो बाइनेचरल कौन सा लेंगवेज में बात करेगा इंगलिस में लेकिन वही आमरीका बच्चे को अगर इंडिया में लेकर आजाओ जनम spin आंदर आएगा अ अचल के बच्चे लोगों को देखेंगे तो उनके पैदा होते हैं यहाथ में मूबाइल आ जाता है याद टाप्लेट ऊजाता है क्योंकि उनके मां बापके पास टाइम नहीं है कि अपरे दिन गुसा हुआ थेंक्यू भेरी मच्च